Hello दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को optiontrading यानी कि निफ्टी में लाइव Stop Loss trail करके दिखाने वाला हूं। तो अभी मैंने यहां पर सत्रह हज़ार सात सौ पचास रुपये का एक कॉल ऑप्शन बाई किया हुआ है और देख सकते हो तिरालीस दशमलव पचहत्तर रुपये के भाव में मुझे मिला है, यानी कि तिरालीस रुपये में मैंने इसको बाई किया है और तिरालीस रुपया साठ पैसा, पैंसठ पैसा, पचासी पैसा ऐसे चल रहा है करंट टाइम में भाव। तो अभी चौवालीस रुपया हो गया है। तो आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहें कि कैसे बड़ा प्रॉफिट लिया जाता है, क्योंकि आप लोग हमेशा ढाई सौ तीन सौ रुपये का प्रॉफिट करते हो। ऐसे मान लो आप ढाई ढाई तीन तीन सौ रुपये का दो तीन प्रॉफिट किए करोगे तो कितना दिन तक ऐसे चलेगा? आपको जब लॉस होगा बहुत बड़ा लॉस होगा, क्योंकि आप लोग ढाई तीन सौ पर पहुंचता है तो उसके बाद आप लोग एग्जिट कर जाते हो प्रॉफिट लेकर। बट जब आपको लॉस होता है तो आप लोग वेट करते हो। जैसे कि आपको तीन सौ रुपये का अगर से लॉस हो गया तो आप लोग वेट करोगे थोड़ा सा रिकवर हो जाए, उसी के चक्कर में चार सौ, पाँच सौ, आठ सौ ऐसे चला जाता है, तो आपको बड़ा लॉस लेना पड़ता है। इसके बाद धीरे धीरे करके आपका पूरा का पूरा capital खाली हो जाता है। बट आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि लाइव Stop Loss trail कैसे किया जाता है। पूरे यूट्यूब पर कोई भी लाइव Stop Loss trail करके नहीं दिखाता, क्योंकि सभी लोग सोचते हैं वीडियो बनाने के चक्कर में मेरा नुकसान हो जाएगा। तो मुझे नुकसान हो प्रॉफिट हो इससे मुझे कोई मतलब नहीं है। बस मैं आपको लाइव करके दिखाने वाला हूं कि लाइव स्टॉप लॉस को ट्रेल कैसे किया जाता है और बड़ा प्रॉफिट कैसे जनरेट किया जाता है। तो देखते हैं कि कितना मुझे प्रॉफिट होता है, लॉस होता है, सब कुछ अगर से ज़्यादा जाएगा तो मैं आपको दिखाऊंगा। अभी मेरा 500 का प्रॉफिट चल रहा है, 460, 440, 435, तो साढ़े चार सौ के लगभग में मेरा प्रॉफिट चल रहा है। और यहाँ से एक बैग में मार्केट ऊपर गया और सात सौ सत्तानवे, आठ सौ, आठ सौ तीस, तो अभी काफ़ी तेज़ी से मार्केट यानी कि ऊपर चला गया है। तो मैं इसको स्टॉप लॉस को ट्रेल करता हूँ, क्योंकि तिरालीस रुपये में लिया हूँ और साठ रुपया इसका भाव चल रहा है। तो अब इस तो स्टॉप लॉस को मैं ट्रेल करके देखता हूँ और दिखाता हूँ कि लाइव Stop Loss trail कैसे किया जाता है। तो आपको एडिट ऑर्डर पर क्लिक करना है। जैसे एडिट ऑर्डर पर क्लिक करोगे तो इकसठ रुपया भी भाव चल रहा है। यहाँ पर पैंतीस रुपये पर मैं पहले लगाया था, अब यहाँ पर पैंतीस को हटाकर मैं यहाँ पर चालीस रुपया लगा देता हूँ। अब समझ सकते हो चालीस बीस साठ, यानी कि बीस रुपये का स्टॉप लॉस रख के चल रहा हूँ। अगर आप पाँच पॉइंट छः पॉइंट रखोगे तो ईजिली वो स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। इसलिए मैं बड़ा स्टॉप लॉस रखता हूँ ताकि हिट ना हो और मार्केट अगेन जब वहाँ से ऊपर जाए तो मुझे प्रॉफिट जनरेट हो। तो अभी मुझे देख सकते हो 900 के आसपास में मुझे प्रॉफिट चल रहा है। 900, 915, 912, 995, 920, तो काफ़ी तेज़ी से अप डाउन कर रहा है मार्केट। तो अब मैं पैंतालीस रुपये पर लगा दिया हूँ स्टॉप लॉस को, सॉरी पैंतालीस या फिर कुछ लगाया, ध्यान नहीं है, आप लोग समझ लेना, क्योंकि जल्दी जल्दी के चक्कर में यही है। इसीलिए कोई भी यूट्यूबर नहीं बनाता वीडियो, क्योंकि उसको लॉस होने का डर रहता है। भाई पैसा तो मेरा भी लगा है, मुझे भी डर है कि मेरा लॉस ना हो, इसलिए आप देखते रहिए, अच्छे से समझते रहिए। जब तक आप समझेंगे नहीं तब तक आपको आएगा नहीं। तो चलिए इकसठ रुपया अभी साठ रुपया चल रहा है, मैं सोच रहा हूँ फिर से एक बार स्टॉप लॉस को ट्रेल करूँ। तो यहाँ पर साठ रुपया चल रहा है, चालीस रुपया मैं लगाया था, ठीक है, चालीस रुपया लगाया था। अब इसको डायरेक्टली मैं सोच रहा हूँ कि फिफ्टी कर दूँ क्या, तो जिस हिसाब से मार्केट मूव करेगा उसी हिसाब से मैं यहाँ पर ट्रेल करूँगा। तो यहाँ से मैं फोर्टी फाइव कर देता हूँ, पैंतालीस अभी नहीं लगाया था, मुंह से निकल गया था पैंतालीस, तो अब मैं पैंतालीस पर लगा दे रहा हूँ। एंड यहाँ से मार्केट दे सकते हो अट्ठावन रुपये पर चल रहा है, अट्ठावन उनसठ साठ ऐसे हो रहा है। अभी यहाँ देख सकते हो मुझे सात सौ पैंतालीस रुपये का प्रॉफिट चल रहा है। अब आप लोग सोचोगे कि भाई इसको एक हज़ार का प्रॉफिट हुआ तो प्रॉफिट बुक नहीं किया, अभी सात सौ पर मार्केट आ गया है। तो दोस्त ऐसा होता रहता है अक्सर, ठीक है। ये optiontrading है, इसमें आपको वेट करना होगा। जब तक आप वेट नहीं करोगे तब तक आपको बड़ा प्रॉफिट नहीं मिलेगा। हाँ, वेट तभी करना है जब मार्केट आपके डायरेक्शन में चल रही हो। आपको ट्रेड ही तभी लेना है जब आपको लगे कि मार्केट का सेंटीमेंट यहाँ से काफ़ी ऊपर जाएगा, लाइक फिफ्टी पॉइंट, हंड्रेड पॉइंट जाए तभी आपको लेना चाहिए, अन्यथा आपको ट्रेड ही नहीं लेना चाहिए। क्योंकि आप अगर से प्रॉफिट नहीं कर रहे हो तो ये सोचो कि आपको लॉस भी नहीं करना है। तो यहाँ पर आठ सौ पैंतालीस, पंद्रह, आठ सौ पैंतीस, आठ सौ बावन ऐसे चल रहा है। अब यहाँ से अगर से साठ रुपए के भाव में ये हो गया है, तिरालीस पर लिया हूँ तो साठ रुपया बासठ रुपया हो गया है। जैसे ही कुछ और ऊपर जाएगा तो फिर से मैं स्टॉप लॉस को ट्रेल करूँगा। एंड यहाँ पर देखो मैं कितने में ख़रीदा हूँ, तिरालीस रुपया पचहत्तर पैसा में ख़रीदा हूँ, यानी कि मैं इसको इक्कीस सौ रुपये के आसपास में ख़रीदा हूँ और मुझे अभी नौ सौ तीस, साढ़े नौ सौ का प्रॉफिट ऐसे कुछ हो रहा है। तो फिर से एक बार सोच रहे हैं, देख सकते हो यहाँ पे पेंडिंग में दिखा रहा है, तो फिर से इसको एडिट कर देते हैं और स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हैं। तो यहाँ पर बासठ रुपये में चल रहा है, तो यहाँ पर मैं जो पैंतालीस है इसको मैं ट्रेल करता हूँ फिफ्टी रुपये तक। तो यहाँ से मैं इसको पचास कर देता हूँ एंड यहाँ पर कंफर्म पे आपको क्लिक कर देना है, लिमिट पर ही रहने देना है, ठीक है। देखते रहो कैसे करना है आराम से। वहाँ पर जहाँ पर मैं ट्रेल कर रहा हूँ थोड़ा सा आप वीडियो को स्लो करके देख लेना।
ऐसे करके देखोगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। एंड काफ़ी देर से मैं वेट कर रहा हूँ, आप लोग देख रहे हो लगभग छः मिनट सात मिनट हो चुका है। मैं इसको काफ़ी देर से वेट कर रहा हूँ। आप जब तक वेट नहीं करोगे आपको प्रॉफिट नहीं होगा। एंड यहाँ पर देख सकते हो एक हज़ार का अभी तक हो गया था, एक हज़ार भी दिखा रहा था, तो यहाँ पर नौ सौ अस्सी, एक हज़ार हो गया है। तो सोच रहा हूँ कि फिर से इसको ट्रेल करो, एग्जिट ऑर्डर पर क्लिक करो, फिर से यहाँ पर जो ट्रिगर प्राइस है उसको करो, जितना करना है। ट्रिगर प्राइस और प्राइस को सेम रखना है। यहाँ पर 53 कर दिया और यहाँ पर भी 53 करना है। एंड इसके बाद कंफर्म पर क्लिक कर देना है। अब जैसे कंफर्म पर क्लिक करोगे तो आपका स्टॉप लॉस जो है वो ट्रेल हो जाता है। नौ सौ बासठ, नौ सौ साठ, नौ सौ बावन। अब सोचो भाई कि इक्कीस सौ रुपया लगाकर अगर से आप हज़ार, ग्यारह सौ, आठ सौ का प्रॉफिट करते हो तो काफ़ी बढ़िया है। आप लोग ज़्यादा के चक्कर में बहुत मत पड़ना, ठीक है। अगर से ज़्यादा के चक्कर में पड़ना तो स्टॉप लॉस को ट्रेल करके चलना। और अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि इसका चार्ट पैटर्न क्यों है, मैं इतना देर तक बना क्यों हूँ। मैं एक दूसरे मोबाइल में चार्ट को देख रहा हूँ और एक मोबाइल में मैं चार्ट को देख रहा हूँ, एक मोबाइल से ऑर्डर को पंच किया हूँ। ऐसे क्या रहता है, मैं अच्छे से चार्ट भी देख लेता हूँ। और यहाँ पर अभी देख सकते हो एक हज़ार ग्यारह बारह हो गया है, तो एक हज़ार के आसपास में चल रहा है। मैं ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट लेने की कोशिश करूँगा। एंड यहाँ पर तिरसठ रुपया चल रहा है, तो मैं सोच रहा हूँ ना कि अब यहाँ से फिर से एक बार स्टॉप लॉस को ट्रेल करें। आप सोच रहे हो कि भाई ये आ, मैं धीरे धीरे क्यों कर रहा हूँ, तो आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ कि कैसे स्टॉप लॉस को ट्रेल किया जाता है। पूरे यूट्यूब पर कोई आपको इतने अच्छे से स्टॉप लॉस को ट्रेल करना नहीं बताएगा और इतना देर तक इतने अच्छे से नहीं बताएगा, क्योंकि लाइव मार्केट है तो मुझे लॉस भी हो सकता है। चलो अच्छा, फिर से मैं स्टॉप लॉस को ट्रेल करके दिखाता हूँ आपको। तो तिरपन रुपये पर मैं लगाया हूँ, बासठ रुपया, चौंसठ रुपया ऐसे कुछ आसपास में चल रहा है, बासठ रुपया चल रहा है। तो मैं तिरपन को यहाँ से हटाता हूँ और इसकी जगह पर मैं कुछ दूसरा लिख देता हूँ, ठीक है। तिरपन से मैं यहाँ पर देखता हूँ एक बार फिर से मार्केट कैसा है, तो उसी के सेंटीमेंट के आधार पर करता हूँ। आप लोग को अगर से वीडियो अच्छा अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है। तो यहाँ से मैं पचपन इसको कर देता हूँ, लाइक कर दो, फिर <laughs> कंफर्म पर क्लिक कर देता हूँ मैं। आप लोग ऐसे देखते रहना, कोई भी क्वेश्चन क्वेरी हो तो मुझे क्वेश्चन करके बता देना, कमेंट में कमेंट कर देना। तो पचपन कर दिया हूँ अभी और चौंसठ रुपया साठ पैसा, पचपन पैसा, अस्सी पैसा ऐसे चल रहा है।
तो मैं यहाँ से देख सकता हूँ तिरालीस रुपये के भाव में लिया था, ठीक है, ग्यारह सौ साठ, ग्यारह सौ सैंतालीस, यानी कि अब सोचो भाई इक्कीस सौ रुपये लगाकर ग्यारह सौ का प्रॉफिट करोगे, कितना बढ़िया है, ठीक है। इक्कीस सौ रुपया लगाकर अगर से ग्यारह सौ बारह सौ का प्रॉफिट कर रहे हो तो काफ़ी बढ़िया है। तो मैं चाहता हूँ यहाँ से भी प्रॉफिट कर सकता हूँ, बट मुझे लग रहा है कि हो सकता है यहाँ से मार्केट और भी ऊपर जाए, ठीक है। तो इसलिए मैं यहाँ से अभी इसको चलने देता हूँ एंड जैसा मार्केट रहेगा कुछ ना कुछ प्रॉफिट लेकर ही निकलूँगा, क्योंकि तिरालीस रुपये पर ख़रीदा हूँ और पचपन रुपये का स्टॉप लॉस है। अगर से यहाँ से मेरा स्टॉप लॉस हिट भी हो जाता है तो मुझे ज़्यादा नुकसान नहीं होगा, ठीक है। तो अब मैं फिर से यहाँ पर देख सकते हो जो मैं सत्रह हज़ार सात सौ पचास का कॉल ऑप्शन बाई किया हूँ उसका यहाँ पर देख सकते हो साठ रुपया चल रहा है, उनसठ रुपया पचासी पैसा, उनसठ रुपया चालीस पैसा, उनसठ रुपया अट्ठावन रुपया हो गया अभी, ठीक है। तो अब समझ सकते हो उनतालीस रुपये पर लिया हूँ, साठ पहुँच गया है। अभी देखो करंट में कितना दिखा रहा है, सात सौ पचास, ठीक है। तो उनसठ भी हो गया है। अब मुझे लगता है कि यहाँ से मार्केट ज़्यादा देर तक नहीं चलेगा, ऊपर तक नहीं जाएगा। तो देखते हैं अगर से थोड़ा सा ऊपर जाएगा तो स्टॉप लॉस को ट्रेल करेंगे, और ट्रेल करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं आपको कितने पर है, देखो ध्यान से एडिट ऑर्डर पर क्लिक करना है। इसके बाद साठ रुपया चल रहा है तो यहाँ पर ट्रिगर प्राइस एंड प्राइस में आपको सेम प्राइस डालना है। तो पचपन चल रहा है, मैं सोच रहा हूँ कि अब यहाँ से अगर से मार्केट ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगा तो मैं साठ रुपया कर दे रहा हूँ, ठीक है। अगर से साठ के ऊपर जाएगा तो ठीक है, नहीं तो फिर मैं साठ रुपया पर मतलब आठ सौ के लगभग प्रॉफिट लेकर निकल जाऊँगा। तो साठ रुपया पर साठ रुपया अस्सी पैसा चल रहा है, साठ रुपया साठ पैसा चल रहा है और मेरा स्टॉप लॉस अभी साठ पर है। यहाँ से ऊपर जाएगा तो प्रॉफिट होगा ज़्यादा, अगर से नहीं भी जाएगा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। साठ रुपये पैंतालीस पैसा, साठ रुपये पैंसठ पैसा, साठ रुपये पैंतालीस पैसा, साठ रुपये तीस पैसा। अब जान लो थोड़ा सा पॉइंट अगर से नीचे आएगा तो मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा भाई, ठीक है, ध्यान में रखना। ऐसे करने के बाद अब सोचोगे कि पहले बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस रखा था, अब इतना कम क्यों रखा हूँ? तो इसका लॉजिक है कि मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट हो चुका है। अब यहाँ से लगता है कि मार्केट ऊपर ज़्यादा नहीं जाएगा, इसलिए मैं स्टॉप लॉस को एकदम पास में कर दिया हूँ। और ये भी दिखाऊंगा अगर मेरा स्टॉप लॉस यहाँ से हिट होता है तो अच्छा, अब देखो मेरा स्टॉप लॉस यहाँ से हिट हो गया और मार्केट काफ़ी तेज़ी से नीचे आया, साठ पर हिट हुआ, पचास चल रहा है, इक्यावन चल रहा है, बावन चल रहा है। अब मैं आपको पीछे चलकर दिखाता हूँ कि इसका चार्ट दिखाता हूँ और दिखाता हूँ कि करंट प्राइस इसका क्या हो गया है।
तो दोस्तों अभी आप देख सकते हो मैं इस वाले कैंडल के एकदम नीचे से लिया था और जैसे जैसे मार्केट ऊपर जाता गया मैं स्टॉप लॉस को ट्रेल करता गया एंड यहाँ पर आने के बाद ये रेड कैंडल बनाना शुरू कर दिया और जैसे ही ये रेड कैंडल बनाना स्टार्ट किया वैसे ही मैंने अपना स्टॉप लॉस को हिट करवा दिया और मैं प्रॉफिट बुकिंग करके निकल गया। तो आशा करेंगे कि आज का ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उस पर एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।